किसान भाइयों, जब धान की फसल में बालियाँ निकल आती हैं, बालियाँ निकलने के बाद बहुत प्रकार की उसमें गंधी कीट और रस चूसक कीट का नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी होता है। इस समय अगर सही समय पर आप नियंत्रण नहीं करते हैं तो धान की फसल से लगभग 30 से 35 परसेंट तक का आप नुकसान हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी बताएँगे कौन सा आप दवा डाल सकते हैं, कौन से उपाय कर सकते हैं। मैं हूँ आशीष शर्मा, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देहाती किसान साथी में। किसान भाइयों, सबसे पहले आपको क्या करना होता है, धान की फसल में जब बालियाँ निकल आती हैं, इसके बाद आप देखते होंगे जो खरपतवार होते हैं, मेड़ वगैरह होती हैं, उस पर बहुत प्रकार के खरपतवार आक्रमण करते हैं। और जब धान में बालियाँ निकल आती हैं तो सीधे अटैक वो बालियों पर कर देते हैं। और जो दुग्धावस्था होती है धान की फसल में, जो बालियाँ निकल रही होती हैं, उसमें आप देखते होंगे बहुत प्रकार के खरपतवार नियंत्रण, जैसे हमारी वहाँ पर दुग्धावस्था बनी हुई है, ऐसे कंडीशन पर वहाँ पर सीधा अटैक कर देते हैं और धान की जो बालियाँ होती हैं उसका रस चूस लेते हैं, जिसे बहुत ज़्यादा आमतौर पर हमारे क्षेत्र में फराहा बोलते हैं, वो फराहा ज़्यादा हो जाता है। इस कंडीशन में पैदावार काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कौन सी दवा डालना है, हम इस वीडियो के माध्यम से आपको दो दवा आपको यहाँ पर रेकमेंड करेंगे। जो सबसे नंबर वन पर जो दवा हमारी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो हमारी दवा नंबर वन पे आप बताने जा रहे हैं वो इफ्को कंपनी की है। इफ्को एमसी नाम से आती है। इसोगासी, इसोगासी में टेक्निकल क्या होता है, एमडा क्लोरोपिट सत्रह पॉइंट जो हमारी आठ परसेंट एसल फॉर्म में आती है। अगर इसकी मात्रा की बात करें तो 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको स्प्रे करना है। अगर ये दवा नहीं मिलती है तो इसके लिए आपको दूसरी दवा भी आप ले सकते हैं। दूसरी दवा में किसान भाइयों, ये भी आप इफ्को कंपनी की है, इफ्को एमसी नाम से आती है, टायो नाम से। टायो नाम से मतलब इसमें टेक्निकल क्या होता है, थायोमेथॉक्सम 25 परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्म में आता है। इसकी अगर मात्रा की बात करें तो 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप स्प्रे कर सकते हैं। अगर पानी की बात करें तो लगभग 180 से 200 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से आप पानी की मात्रा लेकर आप स्प्रे कर सकते हैं। और ये दवा किसान भाइयों अगर आप स्प्रे कर देते हैं तो धान में जो गंधी बग कीट लगे हुए हैं, रस चूसक कीट लगे हैं, या हल्दी रोग लगा हुआ है, या कोई अन्य कोई समस्या है गंधी बग या कोई कीटों के प्रकोप के नियंत्रण से किसी प्रकार की समस्या है, सारे रोग ये नियंत्रण कर लेगी और आपकी धान की फसल अच्छी पैदावार निकाल करके आपको देगी। तो ये दवा किसान भाइयों आप ज़रूर यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इफ़को की जो एमसी टायो नाम से आती है, जैसे आपको यहाँ पर वीडियो में देख रहे होंगे, तो ये दवा आप ले सकते हैं। और मैं तो सबसे पहले जो पहली नंबर पर दवा बताई है, इफ़को एमसी नाम से, इसोगासी नाम से दवा आती है। इमडा क्लोरोपिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट एसल फॉर्म में आती है। इसकी मात्रा सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हैं। किसान भाइयों, होता क्या है, जब हमारी धान की फसल में बालियाँ निकलती हैं तो वहाँ पर दाने का भराव अच्छा होना चाहिए। पहली बात तो पानी की मात्रा अच्छी देनी है, क्योंकि जब धान की बालियाँ निकल आती हैं, कुछ क्षेत्रों में बारिश तो इसमें बहुत ज़्यादा हुई है, हालांकि कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो बलुई मिट्टी है, वहाँ पर पानी नहीं रुकती है। इन क्षेत्रों में किसान भाइयों, वहाँ पर अगर बालियाँ निकल रही हैं तो पानी आप सिंचाई ज़रूर करते रहें, क्योंकि जितने ज़्यादा वहाँ पर पानी की मात्रा होगी, दाना हमारा सुडौल बनेगा, वजनदार बनेगा और लास्ट में आपकी पैदावार भी ज़्यादा मिलेगी। दूसरी बात किसान भाइयों, मैंने हर वीडियो में बताया है कि धान की फसल में बालियाँ निकल रही हों, उस टाइम पर आपको यूरिया यानी नाइट्रोजन का प्रयोग आपको भूल कर भी नहीं करना है, क्योंकि नाइट्रोजन से किसान भाइयों यहाँ पर जो हमारी ब्लाइट रोग है, शीत ब्लाइट रोग है, ये ज़्यादा लगने के चांस हो जाते हैं, जिसे बहुत क्षेत्रों में सड़न रोग बोलते हैं कि तना उसका सड़ने लगता है, नीचे की जो जड़ें हैं सड़ने लगती हैं। इस कंडीशन पे आप यूरिया का प्रयोग नहीं करना है। बहुत सारे किसान साथी हमारे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारी बालियां तो निकल आई हैं, लेकिन ऊपर की पत्तियां जो होती हैं, फ्लैग पत्ती होती है, झंडा पत्ती होती है, उसकी में पीलापन बना हुआ है। इस कंडीशन में एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का आप स्प्रे कर सकते हैं। एन पी के जो तेरह जीरो पैंतालीस होता है, इसमें तेरह परसेंट नाइट्रोजन होती है और पैंतालीस परसेंट पोटास की मात्रा पाई जाती है। पोटास इसमें दाना भरने में सबसे ज़्यादा सहायता करता है, इसलिए आप पोटास की मात्रा ज़्यादा से ज़्यादा जब दाने का भराव होना हो जाए तो उस टाइम पर आप ज़रूर कीजिए। किसी प्रकार की समस्या है, जानकारी चाहते हैं, नीचे आप कमेंट कीजिए, आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार।